cisf की नई भर्ती आ चुकी है 2024 के लिए, बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसमें बारहवीं और ग्रेजुएशन पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन करने के यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल निःशुल्क है और सैलरी यहाँ पे पचास हज़ार रुपये स्टार्टिंग आपको मिलेगी। अंतिम तिथि बीस फरवरी है। आज से इसके आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं और आपने अगर अभी तक आवेदन नहीं किया है तो कैसे करना है आवेदन, चेन एज, चयन प्रक्रिया क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सब कुछ जानेंगे cisf नई भर्ती के बारे में। भर्ती का 836 पदों पर बम्पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से 836 पदों के लिए नई भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। इसके online आवेदन प्रक्रिया देख सकते हैं 20 जनवरी से शुरू हो चुकी है और इसके लिए अगर आपने आवेदन करने की अंतिम तिथि की बात करें तो 20 फरवरी 2024 तक आप आवेदन शुल्क कितना लगेगा तो देख सकते हैं, जो भी किसी प्रकार के आवेदन शुल्क यहाँ पे बिल्कुल नहीं देना पड़ेगा, जीरो शुल्क पे आप आवेदन कर सकते हैं ऑल कैटेगरी के कैंडिडेट।
आवेदन कर सकते
ठीक है, एज सीमा देख सकते हैं 18 से 35 वर्ष के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एक अगस्त 2023 के आधार पर आपका एज काउंट किया जाएगा। एज में यहाँ पे छूट भी प्रदान की जाएगी। शैक्षिक योग्यता एजुकेशन यहाँ पे क्या मांगा जा रहा है देख सकते हैं, अलग अलग पोस्टिंग के लिए अलग अलग यहाँ पे क्वालिफिकेशन रखी गई है। तो नोटिफिकेशन के बारे में भी इन चीज़ों को हम नोटिफिकेशन में देखेंगे किस पोस्ट के लिए क्या ये यहाँ पे एजुकेशन रखी गई है। चयन प्रक्रिया सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में देख सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं अभ्यर्थी का चयन होगा, रिकॉर्ड की जांच, चरण सेकंड लिखित परीक्षा और थर्ड सेकंड में शारीरिक मानसिक जो परीक्षण होता है उसका होगा और फोर्थ चरण में शारीरिक मेडिकल फिजिकल होगा और इस प्रकार से फाइव में मेडिकल होगा और सेकंड यहाँ पे देख सकते हैं डीएमसी पर आधारित होगा। अधिक जानकारी के लिए हम नोटिफिकेशन को भी देखेंगे। आवेदन करने का जो प्रोसेस है लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया जाएगा, आप वहाँ से भी जाके अप्लाई कर सकते हैं डायरेक्ट लिंक के माध्यम से, और चाहे तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के भी माध्यम से आप जाके कर सकते हैं अपना रजिस्ट्रेशन और लॉगिन आईडी पासवर्ड के माध्यम से अपना फॉर्म भर सकते हैं, फोटो साइन को अपलोड कर सकते हैं। ठीक है, और इसके बाद में अपने फॉर्म को सबमिट कर देना होता है और आपका फाइनल ये है cisf का ऑफिशियल नोटिफिकेशन। पूरी डिटेल में यहाँ पे बात करेंगे। देख सकते हैं सब इंस्पेक्टर के थ्रू यहाँ पे L D C for the locust यहाँ पे एल डी सी की वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। तो देख सकते हैं cisf के यहाँ पे जोन को डिवाइड किया गया है। तो Delhi, new Delhi north office यहाँ पे देख सकते हैं हर ऑल इंडिया वैकेंसी के कैंडिडेट अप्लाई करके इन जोन में अप्लाई लिए सिलेक्शन ले सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है तो देख सकते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे दे रखा है। देखते हैं सर्विस एलिजिबिलिटी यहाँ पे क्या रखते हैं, फाइव इयर्स कंप्लीट आपको करना पड़ेगा। ठीक है, अपर यहाँ पे एज लिमिट की बात करें तो पैंतीस तक यहाँ पे देख सकते हैं कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं एज में छूट लेने के बाद।
एक आठ दो हज़ार तेईस और दो आठ उन्नीस सौ अट्ठासी के कैंडिडेट यहाँ पे देख सकते हैं फाइव इयर्स आपको एज में छूट मिलेगा S C S T candidate के लिए। ओ बी सी के लिए यहाँ पे थ्री इयर्स का यहाँ पे छूट दिया जाएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात से कर सकते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे ग्रेजुएशन मांगा गया है, आपने किसी भी बोर्ड यूनिवर्सिटी से कंप्लीट किया हो। फिजिकल स्टैंडर्ड की यहाँ पे बात करेंगे तो मेल हाइट देख सकते हैं 170 सेंटीमीटर मांगा गया है यहाँ पे general other backward class E W S के कैंडिडेट के लिए। अगर आप एस सी एस टी हैं तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर एज आपका हाइट होना चाहिए। स्टेट भी दे रखे हैं यहाँ पे, ठीक है, इन स्टेट के कैंडिडेट के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर एज होना चाहिए। For candidate belonging the scheduled tribes category के हैं तो एक पॉइंट एक बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। और यहाँ पे देख सकते हैं गोरखा है, जो भी कैंडिडेट हैं गोरखा स्टेट से बिलोंग करते हैं तो ऐसे कैंडिडेट के लिए यहाँ पे एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर एज हाइट होना चाहिए। चेस्ट देख सकते हैं अस्सी से पचासी होना चाहिए। और नॉर्मल आपका देख सकते हैं अगर आप all candidate belonging scheduled tribe से हैं सौ सतहत्तर और बाई बयासी होना चाहिए सेंटीमीटर आपका चेस्ट। फीमेल की हाइट की बात करेंगे तो देख सकते हैं जनरल कैटेगरी के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर है। और अगर आपको छूट चाहिए जो भी यहाँ पे स्टेट है, इन स्टेट से जो भी कैंडिडेट बिलोंग करते हैं इसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे एक सौ पचपन सेंटीमीटर हाइट रखा गया है महिलाओं के लिए। और जो महिलाएं हैं स्केलेड ट्राइब से हैं तो ऐसी महिलाओं के लिए एक सौ चौवन सेंटीमीटर भी यहाँ पे हाइट रखा गया है। चेस्ट महिलाओं के लिए बिल्कुल नहीं होता है, फिजिकल स्टैंडर्ड में नहीं लिया जाता है। बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, तो स्टेज वन में देख सकते हैं चेकिंग सर्विस रिकॉर्ड यहाँ पे आएंगे, अलाउट नंबर भी दे रखे हैं। और सेकंड स्टेज में रिटन एग्जामिनेशन होगा, ठीक है, ओ एम आर या आपका कंप्यूटर माध्यम से भी हो सकता है, जिसमें देख सकते हैं दो सौ नंबर्स का वहाँ पे पेपर होगा और लगभग यहाँ पे साढ़े तीन घंटे का आपको टाइमिंग दिया जाएगा सब्जेक्ट के थ्रू, ठीक है। किन किन सब्जेक्टों में क्या क्या क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाएंगे तो इन चीज़ों को भी देख लेते हैं। आपका जो एग्जाम पैटर्न है देख सकते हैं, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के क्वेश्चंस होंगे पचास नंबर्स के और जनरल अवेयरनेस प्रोफेशनल नॉलेज होंगे पचास नंबर्स के, नंबर एबिलिटी होंगे पचास नंबर्स के, कंप्रेहेंसिव एंड कम्युनिकेशन इंग्लिश के भी यहाँ पे पचास क्वेश्चन होंगे। टोटल आपका दो सौ नंबर्स होगा और समय आपको साढ़े तीन घंटे का मिलेगा। यहाँ पे चालीस और पैंतालीस परसेंट आपको नंबर्स लाने पड़ेंगे रिटर्न एग्जाम के लिए क्वालिफाई होने के लिए। दोस्तों रनिंग की बात करेंगे मेल कैंडिडेट के लिए तो देख सकते हैं रनिंग दो मील्स ये साढ़े तीन थ्री पॉइंट टू किलोमीटर्स होगा, ठीक है, सोलह मिनट छः सेकंड में। इसी प्रकार से हम बात करेंगे फीमेल की तो यहाँ पे एक पॉइंट सिक्स किलोमीटर ग्यारह मिनट में आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ cisf की पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको क्लियर हो चुकी होगी। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लें।